Students, welcome to next module of Introduction to Data Science course. इस मॉड्यूल में हम लोग देखेंगे कि जो करंट पर्सपेक्टिव है वो क्या है डेटा साइंस से, you know overall जो एक डेटा साइंस का इकोसिस्टम है वो क्या है। जो लैंडस्केप बेसिकली जैसे मैंने कहा कि ओवरऑल इकोसिस्टम है, इसके अंदर आपको जो डिफरेंट टेक्निक्स चाहिए, टेक्नोलॉजीज़ चाहिए, इंडस्ट्री किस तरफ जा रही है और हम इससे क्या क्या एडवांटेजेस ले सकते हैं, इससे क्या फ़ायदे उठा सकते हैं, ये सारी चीज़ें बेसिकली इसके अंदर अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं इंडिविजुअल के लिए, बिज़नेस के लिए, फिर उसके अंदर एजुकेशन के लिए या टेलीकॉम के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए, वो सारा ओवरऑल एक इसका लैंडस्केप है हमारा डेटा साइंस का। जो सबसे इम्पोर्टेंट काम इस वक्त हो रहा है वो ये है कि जैसे हमने इसमें पिछले मॉड्यूल में भी डिस्कस किया कि जो डेटा हमने बात की कि पाँच अरब से ज़्यादा सोशल मीडिया के यूज़र हैं, we know कि तकरीबन इससे ज़्यादा या लगभग पाँच अरब के इंटरनेट यूज़र हैं इस दुनिया में इस वक्त। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो डेटा की ग्रोथ है वो एक्सपोनेंशियली हो रही है। डेटा जो दुनिया में प्रोड्यूस हो रहा है वो बहुत ज़्यादा है और इसका जो जिसके ऊपर एनालिसिस दुनिया कर पा रही है इस वक्त वो बहुत कम है। जो या जो डाटा हम ज़्यादा देर के लिए स्टोर करते हैं that is just a very very small fraction और percentage of overall data that is being produced. अब तक कम अज़ कम मैं ये समझता हूँ कि हम एक चीज़ इस्टेब्लिश कर चुके हैं कि data is very very important, लेकिन अब उस डाटा को यूज़ करने के लिए, उसको स्टोर करने के लिए, उसको एनालाइज करने के लिए जो एफर्ट दरकार है वो अभी तक अवेलेबल नहीं है। तो this is the major perspective of the challenge for the world today. और ये जो डाटा इस वक्त आपका ग्रो कर रहा है that is उसका जो वन ये जो ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक तकरीबन वन एट्टी जीटा बाइट तक इसका पूरी दुनिया में जो साइज़ है वो चला जाएगा, which is beyond imagination. आज से पंद्रह बीस साल पहले इवन के इंटरनेट के आने के बाद भी नो बॉडी वुड have imagined कि डाटा इस स्पीड के साथ बढ़ेगा, but this all happened after social media and I ये जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स और इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन, इन चीज़ों के आने के बाद जो है वो जो डाटा की आप देखें कि जो डाटा पैदा होने की या डाटा जनरेट होने की स्पीड है वो इतनी ज़्यादा हो चुकी है। अब ये ये बेसिकली इसको कहेंगे आप, ये एक ना रैट रेस है जिसमें हर कंपनी दुनिया की, इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनीज़, IT की कंपनीज़, आपकी रिटेल कंपनीज़, ई कॉमर्स कंपनीज़, वो सब अब इस रेस में हैं कि वो अपना इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा कर सकें कि वो जो मैंने अभी बात की कि सिर्फ दुनिया में जो पूरा डाटा अगर सौ परसेंट है तो उसमें से सिर्फ less than maybe around maximum पाँच परसेंट के करीब डाटा स्टोर हो रहा है, बाकी सारा डाटा वेस्ट हो रहा है।
और हमने ये भी देखा कि दुनिया कह रही है कि जो डाटा ये that is new oil, it means it has huge value, लेकिन वो वैल्यू कोई कैपिटलाइज नहीं कर पा रहा है due to the single fact कि इतना सारा डाटा आप स्टोर करने के लिए आपको कितनी स्टोरेज चाहिए। स्टोरेज नहीं, then you need electricity, क्योंकि आपके ये जो सर्वर हैं, ये जो स्टोरेज है, सर्वर है, ये बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करते हैं। देन जब वो पावर कंज्यूम होती है तो इसका मतलब कि उनका कार्बन फुटप्रिंट भी ज़्यादा, वो उतनी ही आपको हीट भी प्रोड्यूस करते हैं। तो it's a give and take. और ये बहुत सारी जो कंपनीज हैं वो अपने जो डाटा सेंटर है वो यूरोप में, साइबेरिया में, ऐसी जगहों पे उन्होंने जाके इंस्टॉल कर दिए हैं कि वो जहाँ पे उसको कूलिंग के लिए बिजली की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डाटा साइंस, ये जो आपके डाटा सेंटर है, अगर हमने उनको डाटा साइंस की रिक्वायरमेंट के लेवल पे लेके जाना है, इसका मतलब ये कि हमें बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए जो कि फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है। एंड तो this is another, I mean for you as a student, for your career as a data scientist, this is good for you कि अभी तो दुनिया का शायद पाँच परसेंट डाटा भी एनालाइज नहीं हो रहा। तो अगर आने वाले वक्तों में आप देखेंगे कि जैसे जैसे डाटा की स्टोरेज की कैपेसिटी बढ़ेगी, एनालिटिकल नीड्स बढ़ेंगी, तो जो डेटा साइंटिस्ट का जो रोल है वो और बढ़ता जाएगा वक्त के साथ साथ। अच्छा, इसमें हमने ये भी देखा कि डिफरेंट जो हमें एक्सपर्टीज़ चाहिए ना, ये एक अब पूरा हमने कहा एक लैंडस्केप है जिसके अंदर डिफरेंट पर्सपेक्टिव हैं। हमने डाटा की क्वांटिटी की बात की, उसको कैपेसिटी की बात की, स्टोरेज की बात की, बट अगेन हमें जब जो ओवरऑल इसके अंदर चीज़ें चाहिए उनके अंदर ये हमने थोड़ा बहुत पहले भी डिस्कस किया था कि statistics one of the main thing, क्योंकि स्टैटिस्टिक्स के बगैर data science is nothing in fact, क्योंकि वो उसकी बेस ही सारी इसके ऊपर है कि अगर आपको को इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स आती है या आपके पास स्टैटिस्टिकल स्किल्स हैं, only then you can do data analysis और you can have predictive models. फिर इसके अंदर जो डाटा इंजीनियरिंग है, ये भी हमने देखा कि इंजीनियरिंग के क्या, कि किस तरह आपने डाटा को स्टोर करना है, उसको क्लीन कैसे करना है, नॉइजी डाटा को, उसको डिफरेंट जो रेडी फॉर एनालिटिक्स किस तरह करना है, जो डिफरेंट डाटा की टाइप्स हैं उनको आपने कैसे मैनेज करना है। और एक और जो चीज़ इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पूरे डाटा साइंस के लैंडस्केप में, वो है डोमेन नॉलेज। डोमेन नॉलेज का मतलब ये है कि किस इंडस्ट्री के लिए आप काम कर रहे हैं। अगर सपोज़ हम सिर्फ सोशल मीडिया की बात करें तो that is maybe common for different many many industries, लेकिन अगर आप टेलीकॉम में जाते हैं, आप बैंकिंग में जाते हैं, इंश्योरेंस में जाते हैं, तो जब आप वहाँ पे आपने काम करना है तो then you have to have specific knowledge about that industry. ये जब हम इंडस्ट्री की जो बात करें तो उसमें बेसिकली यही है कि आपने ये देखना ये होता है कि when we are talking about any specific industry, हमारी बिजनेस प्रॉब्लम क्या थी या बिजनेस की स्ट्रेटजी क्या है, business what is you know expectations of business from a data scientist या जो डेटा हमारे पास है। तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट काम यही है कि हम वो डाटा को अंडरस्टैंड करें, उसको एनालाइज करने से पहले उसको अंडरस्टैंड करें कि डाटा का सोर्स क्या है, डाटा कहाँ से आ रहा है, वो किस फॉर्मेट में है, वो उससे हमने प्रॉब्लम कौन सी सॉल्व करनी है, उसके ऊपर एनालिटिक्स मॉडल कौन सा लगेगा, उसको हम प्रेजेंट कैसे करेंगे, कौन सा ग्राफ यूज़ होगा उसके लिए, कौन सा डैशबोर्ड यूज़ होगा, किस तरह की रिपोर्ट्स चाहिए, उसमें कौन से के पी के पी आईज होने चाहिए। तो बेसिकली ये जो सारी चीज़ें हैं ये जब हम कंबाइन करते हैं तो ये फिर हमें एक जो ओवरऑल इसका लैंडस्केप है पूरा आपका डेटा साइंस का, वो किसी हद तक हम उसको अंडरस्टैंड कर पाते हैं।